PGDK weapon पदों के लिए HPSC ने जारी किया interview का schedule और jail superintendent समयत कई पदों पर screening test का schedule वी जारी हुआ जल्द होंगे साक्षात का और उसके बाद क्या भरती हो पाएगी पूरी इसे के उपर आज की चर्चा रहेगी तो बेना किसी देरी की शुरू करते हैं वीडियो को और जिस साथी ने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है वो चैनल को सबस्कारीब करें इसी तरह के लिए test updates के लिए तो साथियो आपको बता दें कि आज के प्रमुक समाचार पत्र में बड़ी प्रमुकता के साथ ये खबर छपी है कि हर्याना पब्लिक सर्विस कमिशन की और से जहां कई पदों के screening टेस्ट तो PGT के इंटर्यू का शेडूल जारी कर दिया गया है जिसके अनुसार डिप्टी सुप्रिटेंडेंट जेल, इलेक्शन तहसिलदार और डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम ओफिसर फीमिल भरती का screening टेस्ट 29 अक्तूबर को सुबह 10 बजे से 2 पहर 12 बजे तक होगा जबकि Horticulture Development Officer वे District Horticulture Officer का जो screening टेस्ट है वो भी इसी दिन दोपहर 3 बजे से शाम 5 बजे तक होगा और अब बात करें PGT की तो साथियो जो PGT का इंटर्यूव शेडूल है उसमें जो HPAC है उसकी और से PGT के इंटर्यूव के लिए जारी किये गए शेडूल के अनुसार जो है 6 नवंबर को मेवात केडर के PGT Home Science, Psychology और Socialogy पदों के लिए जो है इंट्यू होगा जबकि 7 नवंबर को मेवात वे हरियाना केडर के PGT Music, 8 वे 9 नवंबर को PGT Political Science, 14 वे 15 नवंबर को मेवात वे हरियाना केडर के PGT Fine Arts और 16 से 18 नवंबर तक दोनों केडर के Physical Education PGT पदों के लिए इंट्रिवी होगा तो दोस्तों ये थी हाल फिलाल की लेटेस्ट अपडेट भरतियों को लेकर हरियाना में जो अब चल रही हैं बाकी जो court cases हैं वो भी काफी हैं अगर बात की जाए TGT की तो TGT के उपर काफी court cases हो रखे हैं और उसी के चलते जो result है वो अभी जारी नहीं किया जा रहा लेकिन इसमें सरकार चाहिए तो कर सकती है और उसके लिए उम्मेद्वारों को एक जुट होकर धरना परदर्शना करना होगा और court का भी जो है सहरा लेना होगा जिन विशों के कोई court cases नहीं है कम से कम वो उम्मेद्वार जो है court में जाकर अपना result जारी करवाने के लिए एक अरजी लगा सकते हैं बाकी आपकी क्याराय है हमें comment section में बताएं तो आपसे जन्द मुलाकात होगी किसी latest video के कर दो